मृदुला जी, जो आपने लिखा उसमें ख़ास तौर से हमें लगता है कि दो ऐसे उपन्यास, जिसको एक चितकोबरा है और दूसरा जो जहन में आता है उसके हिस्से की धूप है। उसके हिस्से की धूप में नायिका पति को छोड़ के प्रेमी के पास जाती है, लेकिन भटकते भटकते आखिर में वो नायिका अपना रास्ता खुद बनाना चाहती है। एक हिस्सा अगर आपके जहन में आ रहा हो। हमने जब पढ़ा दूसरा चितकोबरा जब पढ़ा तो उसमें पति के साथ भी और प्रेमी के साथ भी, और प्रेमी अगर मैच्योर है, परिपक्व है, तो फिर वो आप कहती हैं उसमें कि वो रास्ता दिखलाता है। दोनों दो दिशा में चीज़ें लिखी गई, हमें ऐसा महसूस हुआ पढ़ने के दौरान। तो क्या भाषा के ज़रिए या जो समाज के भीतर की जो डाइवर्सिटी या कहें उसमें जो विभिन्नताएं होती हैं, उपन्यास लिखना उसको मथना है या उसके ज़रिए कोई नई दृष्टि देना है?
दोनों बातें हैं। प्रेमी से अलग भाषा नहीं बोली जाती और पति से अलग, ऐसा कुछ नहीं है। जो मन में भाव होगा वो पति हो, प्रेमी हो, औरत हो, मर्द हो, कोई भी हो, बीच का जेंडर हो, भाषा तो वही बोली जाएगी। उसको देखकर आप भाषा नहीं बदलते। लेखक की जो भाषा है उसमें वो लिखता है। ये मेरे प्रारंभिक उपन्यास है, सबसे पहला उपन्यास है। अभी तक लोग उसी पर क्यों अटके हुए हैं मुझे नहीं मालूम, <laughs> मगर अटके हुए हैं क्योंकि प्रेमी और पति ऐसा एक त्रिकोण है कि बहुत आसानी से वहाँ आप अटक लेते हैं। मैं एक बात कहना चाहती हूँ, क्योंकि हम हिंदी की बात कर रहे हैं और अशोक जी ने कहा कि समाज बदलता है, भाषा बदलती है। भाषा निरंतर बदलती ही है। और जहाँ तक पिछड़ने का सवाल है, हिंदी भाषा नहीं पिछड़ी बिल्कुल भी। वो उसी तरह अब भी विकसित हो रही है, नए शब्द आ रहे हैं, पुराने शब्द तो कुछ दूर होंगे ही, कुछ नए शब्द आएंगे। हिंदी वाले पिछड़ गए हैं क्योंकि हम हर समय हिंदी का विलाप ही करते रहते हैं। अब यहाँ पर ये आप देखिए सेशन क्यों हो रहा है कि हिंदी क्या, हिंदी पिछड़ गई है। एक हिंदी लेखक, दो यहाँ हिंदी के लेखक हैं, अब आप उनसे हमारी रचनाओं पर बात कीजिए, हमारी रचनाएं सुनिए। हम इनसे ये क्यों पूछ रहे हैं कि भाषा पिछड़ गई? अगर पिछड़ गई होती हिंदी तो हम दोनों क्या बेवकूफ़ हैं कि उसमें लिख रहे होते, और आप लोग क्या बेवकूफ़ हैं कि उसमें पढ़ रहे होते
बल्कि मैं इसमें ये जोड़ूं कि हो सकता है हम बेवकूफ़ ही हों, मतलब बेवकूफ़ एक।
ही हों, मगर कुछ आला दर्जे के बेवकूफ़ हैं। <laughs>
दूसरा ये कि अगर हमारी भाषा पिछड़ रही है तो हमारी दाद दीजिए कि हम एक पिछड़ी भाषा में लिखने का साहस कर रहे हैं।
हाँ,
और दूसरा, अगर वो पिछड़ नहीं रही है यानी गतिशील है, तो इसकी भी प्रशंसा करिए कि हम उस भाषा के लेखक हैं जो इतनी गतिशील है।
नहीं, बल्कि ये कहिए कि उस भाषा को गतिशील बनाने में थोड़ा सा हमारा भी हाथ है, और काफ़ी हाथ आप लोगों का है जो हिम्मत करके यहाँ बैठे हैं इतनी देर से और कविताएं सुन रहे हैं।
अशोक जी कविताएं लिखते हैं, उनको तो अच्छा ही लग रहा होगा, मगर मैं कविता के अलावा सब कुछ लिखती हूँ।
किसी कवि को दूसरे कवि की कविताएं अच्छी नहीं लगती जब तक कि वो दिवंगत न हो।
नहीं लगती। <laughs>